तो दोस्तों geography optional answer writing में एक बहुत कंफ्यूजन आता है बच्चों में बहुत समय दैट क्या हमें अलग अलग कलर pens यूज़ करना चाहिए जब भी हम आंसर राइटिंग लिख रहे हैं। वैसे ही आप लोगों में से किसी ने पूछा था दैट क्या डिफरेंट कलर पेंसिल अपन यूज़ कर सकते हैं geography optional answer writing करते वक्त। और दूसरा इनका पार्ट ऑफ क्वेश्चन था आंसर राइटिंग के डेमो क्लासेस चाहिए और ऑप्शनल्स के आंसर के क्वालिटी एंड लेवल कैसे अपग्रेड करें। तो चलो सबसे पहला वाला क्वेश्चन को कंसर्न करते हैं, उसके बाद दूसरा वाला क्वेश्चन करते हैं। बट एनीवेज, अगर आप भी इस टाइप के कोई भी क्वेरीज है आपके मन में और आप भी अगर पूछना चाहते हैं तो हमारे आस्क अस इनिशिएटिव जो कि एब्सोल्युटली फ्री है, आप इसको अटेंड कर सकते हैं। आप नीचे गूगल फॉर्म का डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर आपके कोई भी ऑप्शनल रिलेटेड कैसे भी क्वेश्चंस हो बिल्कुल टाइप कर दीजिए, we will make sure to cover that up for you, right. Anyways, सबसे पहला तो क्वेश्चन है दैट क्या हम डिफरेंट कलर pens यूज कर सकते हैं। तो उसके लिए जो सबसे सटीक सा आंसर है, लॉजिकल आंसर मैं आपको बताना चाहता हूँ। देखो टाइम बहुत कम है, राइट, और हमें कितने सारे क्वेश्चन सॉल्व करने पड़ते हैं बताओ तो। टेक्निकली 5, 5, 10 और 9, टोटली 19 क्वेश्चंस। कैसे? सबसे पहला क्वेश्चन जो होता है वो 5 क्वेश्चंस रहते हैं 10-10 नंबर के, राइट। सबसे पांचवा वाला क्वेश्चन जो है ये भी 5 क्वेश्चंस है 10-10 नंबर के, और ये दोनों कंपलसरी है, ठीक है। और बाकी जो है ना 6 क्वेश्चंस बचते हैं, 2, question number 3, question number 4, question number 6, 7 और 8, है ना। तीनों 3-3 नंबर के, मतलब 3-3 क्वेश्चंस करी करते हैं, है ना। मतलब टेक्निकली 3, और हमें उस 6 में से आउट ऑफ 6 हमें 3 क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं, राइट। तो आप खुद सोचो 3 × 3 9 और यहाँ पे 5 + 5 10, मतलब टेक्निकली 19 क्वेश्चन। मतलब पूरा अगर टाइम फ्रेम देखकर चलोगे तो टेक्निकली आपको ऑन एन एवरेज 9.5 मिनट्स मिलते हैं, राइट। उसमें भी आपको 20 नंबर वाले क्वेश्चंस में तो ज़्यादा टाइम देना पड़ेगा, है ना। आप भले ही 10-10 नंबर वाले क्वेश्चन में कम कम टाइम दो वो चल जाएगा, बट 20 नंबर तो अगेन मैं ऑन एन एवरेज मान के चल रहा हूँ, ठीक है। तो आप खुद सोचो दैट कैसे आप अगर एक 20 नंबर का क्वेश्चन ही सॉल्व कर रहे हो, फॉर एग्जांपल 12-13 मिनट ही अगर आप ले रहे हो, तो कैसे आप उतने कम टाइम में अलग अलग क्वेश्चन सॉल्व कर पाओगे। और ये मैं उस समय की बात कर रहा हूं जब आपके दिमाग में चल रहा है दैट हाँ भैया इतना ज़्यादा वास्ट टॉपिक है, इतना ज़्यादा हमें कोरिलेशन करना पड़ता है, इतना ज़्यादा पॉइंट से पॉइंट को मिलाकर लाइक एक, क्योंकि देखो यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं ऐसा तो नहीं है ना दैट एक ही टॉपिक से क्वेश्चन पूछ लिए, काफ़ी ज़्यादा इंटर रिलेशन रहता है, ठीक है। तो दूसरे अदर एस्पेक्ट से भी आपको क्वेश्चंस इंक्लूड करने पड़ेंगे पॉइंट्स, ठीक है। तो इतना जब करना पड़ेगा, अगर आपको सब कुछ माइंड में रखना पड़ेगा और उसके साथ अब डायग्राम बनाना पड़ेगा, फ्लो चार्ट बनाना पड़ेगा, आंसर के मोनोटोनिसिटी को तोड़ना पड़ेगा, है ना। तो उतना दिमाग में रखते हुए क्या आप अलग अलग पेन यूज कर सकते हो? नहीं, मैं कभी भी इसको बिल्कुल सजेस्ट नहीं करूंगा, मैं सजेस्ट नहीं करूंगा। अगर आप कर रहे हैं तो ठीक है, if you can cope up with it you are very much welcome to do that, right, but I wouldn't suggest. हाँ, आप बहुत समय देख रहे होंगे दैट हाँ क्लास नोट्स में अलग अलग पेन्स का यूज किया जाता है, डिफरेंट अलग। देखो Class notes is absolutely different thing, ठीक है। उसमें आपका माइंड जो है ना बिल्कुल स्थिर है, आप आराम से कर सकते हो, राइट। बट वहां पर जब आंसर लिखने उतने कम टाइम में जब आंसर्स लिखने पड़ते हैं तो आपका दिमाग काम करना बंद भी कर सकता है। बंद मतलब बंद तो नहीं करता यूजुअली, मतलब क्या उस रेट से उतना काम नहीं रहता ना हमारा दिमाग, ठीक है। तो इसीलिए सब समय एक ही पेन्स का इस्तेमाल करो। और बहुत समय कुछ कुछ बच्चों का और भी एक डाउट रहता है जो कि मैं यहाँ पर किसी ने पूछा नहीं है बट स्टिल मैं कंसर्न कर देना चाहता हूँ। क्या होता है ना दैट आप लोग बोलते हैं दैट हाँ आंसर तो लिख रहा है पेन से, बट डायग्राम जो है वो पेंसिल से बना लेते हैं बहुत जने, ठीक है। तो देखो मैं मान रहा हूँ जब आप प्रीलिम्स के हर्डल को पार करके मेंस में पहुंच रहे हो, मतलब आप ऐसे वैसे खिलाड़ी तो नहीं हो, आप काफ़ी ज़्यादा मंझे हुए खिलाड़ी हो, राइट। मंझे हुए खिलाड़ी इसका मतलब आपने आंसर राइटिंग प्रैक्टिस तो की ही होगी, है ना, ऐसे तो नहीं बैठ के आ गए होगे, ये भी मैं मान के चल रहा हूँ। जब आप ये सब पूरा ठीक है, क्लियर है, राइट, तो क्यों पेंसिल का इस्तेमाल करोगे भाई जब आपको पता है दैट हाँ मैं पहला शॉट में ही अगर सही डायग्राम बना लूंगा। और ये तभी हो सकता है जब आप प्रॉपरली प्रैक्टिस कर रहे हो, ठीक है। तो अगर आप एक ही शॉट में बना सकते हो डायग्राम तो पेन का इस्तेमाल करो भाई। सिर्फ ये कर देना दैट हाँ डायग्राम बना के डायग्राम का लेबलिंग कर देना, नीचे लिख देना फिगर और किस चीज़ का फिगर है, बस ये ज़रूर कर देना, इसको मिस मत करना आप लोग, ठीक है। तो इस टाइप से करोगे तो चीज़ें बिल्कुल सुधरेंगी। बट हाँ मेन जो आपका क्वेश्चन रहे दैट अलग अलग पेन्स का इस्तेमाल करें, that is a big no, ठीक है। ब्लैक बॉल पेन का इस्तेमाल कीजिए, बहुत ही ज़्यादा आसानी से होएगी, ठीक है। Second part of the question जो है आप बोल रहे हो that answer writing की डेमो क्लासेस चाहिए, देखो वो तो हम लोग बीच बीच में डालेंगे, है ना। और वैसे बाय the way अगर आपको प्रॉपरली अगर स्ट्रक्चर्ड मैनर में करना है तो आप geography optional के ऑनलाइन क्लासेस जिसमें टेस्ट सीरीज भी अभी चल रही है, तो इसको एक्सेस करने के लिए आप स्मार्ट रैंकर्स ऐप डाउनलोड करके इस पर रजिस्टर भी कर सकते हैं। अदरवाइज जो आपका क्वेश्चन है that optionals के आंसर्स के क्वालिटी एंड लेवल कैसे अपग्रेड करें, तो ये मैं बार बार बताना चाहता हूँ। देखो क्वालिटी और लेवल जो है ऐसे अपग्रेड नहीं हो जाता until unless you get it checked from someone, ठीक है। अब समवन कौन हो सकता है, यह आपका फ्रेंड सर्कल हो सकता है, ठीक है। आपका फ्रेंड सर्कल है तब तो बल्ले बल्ले बहुत अच्छी बात है, है ना। आपके कलीग्स हो सकते हैं, आपके लवर हो सकते हैं, आपके बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड जो भी है ना, कोई भी हो सकता है। और अगर सब कुछ का अगर आपके पास आसरा नहीं है तो I would highly recommend you to join a very good coaching, right, for answer writing, ठीक है। क्योंकि आंसर राइटिंग किसे जो है इससे आपको इवैल्यूएशन भी प्रॉपर मिल सकता है, जैसे हम लोग भी इवैल्यूएट करते हैं प्रॉपरली, ठीक है। तो वैसे ही कोशिश करो that proper evaluation जिसमें वो आपको बताए दैट आप समय के साथ साथ आपकी आंसर राइटिंग कैपेबिलिटीज कैसी बढ़ रही है, आप अगर डायग्राम का इस्तेमाल कर रहे हैं तो क्या प्रॉपर डायग्राम का इस्तेमाल कर रहे हैं या फिर आपको उसमें भी कमी है, क्या आपका डायग्राम साफ है, क्या उसमें आंसर की मोनोटोनिसिटी टूट रही है। क्योंकि देखो हर रोज अगर आपको दाल चावल खिलाया जाए या फिर चिकन बिरयानी ही अगर हर रोज आपको खिलाया जाए ना, तो आपको एक समय के बाद मन उठ जाएगा, यार इतना दिन से चिकन बिरयानी ही खा रहा हूँ, है ना। आपको मन करेगा that normal सादा चावल और दाल खाया जाए, होना होता है ना। तो वही चीज अगर आप आंसर में भी अगर मोनोटोनिसिटी लाओ, जो नॉर्मल सब कोई लिख रहा है वैसे अगर आप भी लिख रहे हो तो अब मेरा मन करेगा आपको ज़्यादा नंबर देने को? नहीं, कभी नहीं करेगा, राइट। बट वहीं पर मेरे को किसी आंसर में वेरिएशंस दिखा, ठीक है, वो यहाँ पर डायग्राम इस्तेमाल कर रहे हैं, वो एक फ्लो चार्ट इस्तेमाल कर रहे हैं, वाह मुझे मन करेगा, वाह यार इसने तो बहुत सजा के एकदम पड़ोस के थाली को सर्व किया है, राइट। तो मुझे इसको कहीं ना कहीं आपसे तो ज़्यादा नंबर देने को मन करेगा, ठीक है, भले ही कंटेंट सेम हो, भले ही भीतर में कंटेंट मैटर सेम हो, बट स्टिल क्योंकि इसने प्रेजेंटेशन ज़्यादा अच्छा दिया है तो he is leading far ahead of you, ठीक है। सो मेक श्योर करना दैट ऐसे ही आंसर के लेवल के क्वालिटी को अपग्रेड किया जाता है, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा, बार बार बता रहा हूँ, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करते रहो, प्रैक्टिस करते रहो। हो सके तो डायग्राम्स के लिए एक अलग सा कॉपी ही बना लो, एक पतला सा छोटा सा कॉपी बना लो, राइट। बट हाँ, प्रैक्टिस आपको ज़रूर से करना पड़ेगा। This is the only way through which आपके क्वालिटी लेवल्स जो है और भी ज़्यादा अपग्रेड होंगी। और हाँ दोस्तों, ऐसे ही अगर क्वालिटी लेवल को आप भी अपग्रेड करना चाहते हैं तो आइए ज्वाइन कीजिए हमारे क्लासेस जो कि English as well as bilingual दोनों में ऑलरेडी रन कर रहे हैं। आपको डाउनलोड करना पड़ेगा स्मार्ट रैंकर्स एजुकेशन ऐप, नीचे में डिस्क्रिप्शन में इसके लिंक भी दी गई है। मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट सेशन में विद अ न्यू डाउट। अगर आपकी ऐसी कोई भी डाउट है, आप नीचे कमेंट सेक्शन में जो आपको दिख रहा है लिंक, वहां पर जाके गूगल फॉर्म में आप आराम से अपने डाउट्स को भी कंसर्न कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, बाय बाय, टेक केयर।